हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में डोगा सीरीज की अगली कॉमिक्स आज मत जा। अगर कोई काली बिल्ली आपका रास्ता काट जाए तो आपका मन कहेगा आगे मत जा। अगर घर से निकलते वक्त कोई छींक दे तो आप ठिठक जाएंगे। आपकी बाईं आंख फड़क जाए तो किसी हानि की आशंका से आशंका से आप सिहर जाएंगे। यही है अंधविश्वास। मगर कुछ लोग इन मान्यताओं को नहीं मानते। उनके बढ़े हुए कदम कभी रुकते नहीं है। भले ही कोई लाख कहता रहे कि आज मत जा। संजय गुप्ता की पेशकश, लेखक तरुण कुमार वाही, परिकल्पना भरत, संजय गुप्ता, सहयोग विवेक मोहन, चित्रांकन मनु, सुलेख एवं रंग संयोजन सुनील पांडे, संपादक मनीष गुप्ता। लॉयन जिम। यह क्या पल्लव, तुम्हारी एक्सरसाइज अभी शुरू भी नहीं हुई और तुम कपड़े पहनने लगे? यस सर, वेट उठाने से पहले मेरी बाईं आंख फड़क उठी। अब शकुन हो गया। आज एक्सरसाइज करूंगा तो जरूर कोई दुर्घटना होगी। उस दुर्घटना में मेरी कोई मांसपेशी खिंच सकती है, हड्डी टूट सकती है, रीढ़ का कोई जोड़ हिल सकता है। अगर इनमें से कुछ भी हो गया तो मैं परसों होने वाले नेशनल वेट लिफ्टिंग कंपटीशन में हिस्सा नहीं ले पाऊंगा। क्या बकवास कर रहे हो? क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारे लिए आज अभ्यास करना कितना जरूरी है? प्लीज सर, आज नहीं। नहीं पल्लव, आज मत जा। उसे जाने दो सूरज, क्योंकि तुम मानो या ना मानो, मगर जो लोग इन मान्यताओं को मानते हैं उन पर विश्वास भी करते हैं। तुम कोई भी दलील देकर आज उसे जाने से नहीं रोक सकते। लेकिन अदरक चाचा, समझ गया, आप भी मानते हैं अंधविश्वास से भरी इन बेकार की बातों को? नहीं बेटे, ये कोरे अंधविश्वास की बातें नहीं है। इसे सुपर नेचुरल पावर कहते हैं, जो इंसान को भविष्य में होने वाली दुर्घटनाओं का संकेत देती है। लेकिन तुम इन बातों को नहीं मानते, इसलिए मैं तुमसे इस विषय पर बहस नहीं करूंगा। जल्दी ही आने वाली थी सूरज के सामने अंधविश्वास की सच्चाई, क्योंकि घर से निकलते वक्त रात के उस रक्षक को भी छींक आ गई थी। हाँ छी! भला उस छींक से डोगा को क्या फर्क पड़ना था? फर्क तो उन्हें पड़ता है जिन्हें डोगा की जिंदगी अपनी जिंदगी से भी ज्यादा अजीज है। डोगा, आज मत जा। ओ समझ गया, मेरी छींक ने आपको डरा दिया अदरक चाचा। लेकिन डोगा के कदम अपशकुनों की बेड़ियों से नहीं रोके जा सकते, क्योंकि अगर ये कदम रुक गए तो अपराध के कदम इंसानियत को पछाड़ कर और आगे निकल जाएंगे। नहीं अदरक चाचा, डोगा जाएगा। जाने वाले को कोई नहीं रोक सकता, ना ही आने वालों को रोका जा सकता है, और एंटीक गोरे को तो बिल्कुल भी नहीं। <laughs> आखिर कई शहरों की पुलिस को गच्चा देकर वह मूर्ति को समुद्र के रास्ते मुंबई लाने में सफल हो गया। मुंबई में ही मुझे इसकी सबसे ज्यादा कीमत मिल सकती है। ओह शिट, ये क्या? जब तक ये बंड सड़क पर नहीं कर सड़क पार कर नहीं ले सड़क पार नहीं कर लेते, मुझे कार रोके रखनी पड़ेगी। लेकिन यह क्या? ये ब, ये ब्लाइंड्स, सॉरी ब्लाइंड्स था वो। ये ब्लाइंड्स पूरी सड़क को घेरने के बाद मेरी तरफ क्यों घूम गए? इन्होंने तो अपने काले चश्मे भी उतार दिए, और अरे इनकी आंखें तो बिल्कुल ठीक हैं। उनके लबादे उतारते ही उन आंखों की हकीकत एंटीक गोरे के सामने थी। ओ धोखा, ये तो पुलिस है।
इंस्पेक्टर बेरहम को मुंबई में तेरे सांस लेने की हार तेरे पोर्ट पर उतरते ही मिल गई थी एंटीक गोरे। और अब तेरी इन सांसों को चीरने आ रही है मुंबई पुलिस की गोलियाँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि जब जब तुझे ज़िंदा पकड़ने की कोशिश किसी शहर की पुलिस ने की तो उसे कच्चा देकर हर बार भाग निकला। आज हम तुझे ज़िंदा नहीं, मुर्दा गिरफ़्तार करेंगे। जब तक मैं अपनी इस विशेष कार में सवार हूँ, मर गए मुझे मारने वाले फ्लाप! जिंग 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 जिंग। गोलियाँ ओलों की तरह ताबड़तोड़ हुई से, ताबड़तोड़ होठ से टकरा कर छितरती चली गई। बड़ी तेज़ी व कुशलता के साथ वो कार को बैक करता चला गया। जिंग जिंग टंग, जिंग जिंग जिंग। पुलिस की गोलियों ने टायरों में कई बड़े बड़े होल बना दिए। फट फटाक। क्लम आह। पुलिस वालों के लिए वो कार एक करिश्मे जैसी थी। कार का बोनट उछलकर उनसे आ टकराया था। गोरे ने फट से वो क्लिप खींचे तो मुझे कई शहरों की पुलिस भी क्यों नहीं पकड़ पाई? इसकी वजह विशेष सुविधा से एक तो मेरी प्यारी कारें होती हैं, क्योंकि वो पुलिस को मेरे नज़दीक आने का कोई मौका ही नहीं देती। हा हा हा। जिंग जिंग जिंग, आ! जिंग जिंग। नीचे लेट जाओ। यह कार थी या शैतान का अवतार? ओ गॉड, इसके तो दोनों पहिए अलग होकर जेट की तेज़ी के साथ बढ़े चले आ रहे हैं। उफ, था, ठक, आ! कार के करिश्मे की एक खिड़की और खुली, क्योंकि कार की छत सहित ये गया गोरे। हा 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 हा। इस कार वाले को रोक पाना वर्दी वालों के लिए और भी मुश्किल हो जाएगा। लेकिन ये क्या? कार की छत पैराशूट में बदल गई और वो नीचे आ रहा है। अब ये नहीं बचेगा। नीचे उतरते ही भून डालना। गोरे के कदम सड़क पर बाद में लगे, पहले उसे लगी ताबड़तोड़ गोलियाँ। टन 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 बन, भून डालो। मगर कोई चीख नहीं गूंजी। रहस्य जल्दी सबके सामने था। ये क्या, हम पुतले पर गोलियाँ चला रहे थे? तो फिर गोरे कहाँ हैं? गोरे यहाँ हैं। <laughs> जब पुलिस की निगाहें आकाश की ओर जाते मेरे पुतले पर थी, तब मैं अपनी इस मिनी पर सवार होकर मेन हॉल में उतर चुका था। ओह, वो हमें धोखा देकर इस मेन हॉल के रास्ते नीचे चला गया। सड़क पर तेज रफ्तार जाती कारों की स्पीड रोकने के लिए स्पीड ब्रेकर बने होते हैं। तो ये नहीं समझ लेना चाहिए कि गटर में कार रनवे पर विमान की तरह दौड़ती चली जाएगी। बित्ते भर की कार के लिए ये घर की स्पीड, घनी स्पीड ब्रेकर है। खाक देखा? स्पीड ब्रेकर पर गति कम ना की जाए तो सवार और सवारी का क्या हर्ष होता है? तूने सड़क पर थोड़ी देर पहले जो खूनी खेल खेला है, उसका डोगा के पास एक ही जवाब है। चिंग टंग, ये गोली। तू गटर में जो खेल खेल रहा है, उसका सटीक, उसका एंटीक गोरे के पास एक ही जवाब है, यह हेलमेट, जो तुझे तेरी गोली और तुझसे बचाएगा। था! और अगर मैं इसे तेरे चेहरे पर उल्टा रख दूँ तो तू उतनी देर के लिए ज़रूर अंधा हो जाएगा। थप! जितनी देर में मैं तेरे हाथ और गन की रेंज से दूर निकल जाऊँगा। डोगा ने जल्दी से हेलमेट को सिर से अलग किया और दूसरे पल उसके हाथ में नज़र आने लगा रिवॉल्वर।
ओह। लेकिन इससे पहले कि वो भाग जाते एंटी गोरे पर फायर कर पाता। ओह ओह, ये घूस ये घूस कहाँ से आ मरी? चीची डोगा को चौंकाए पीछे से आती हुई आवाजों ने। गोली की आवाज़ इधर से आई थी, पता नहीं कौन किस पर गोली चला रहा है। जल्दी चलो, कोई भी दिखाए गोली मार देना। ये पुलिस ही होनी चाहिए, जो गोरे का पीछा करती हुई यहाँ तक आ गई है। अब मुझे यहाँ से निकलना होगा, वरना मुझे पुलिस की गोलियों का सामना करना पड़ेगा। अरे, ये तो डोगा है। आज दो दो शिकार करने का मौका है। कुख्यात मूर्ति स्पेगला एंटी गोरे और साथ में डोगा का भी। थाए थाए। ओह, पहले वाली गोली ज़रूर डोगा नहीं, गोरे पर चलाई होगी। जल्दी करो, तरक्की का ऐसा सुनहरा अवसर फिर शायद नहीं मिलेगा। उफ, ऐसा ऐसा पल डोगा की ज़िंदगी में कभी नहीं आया था। अरे कहाँ गया डोगा? अभी तो यहीं इसी मोड़ पर था। आगे बढ़ो, वह दोनों एक दूसरे के पीछे हैं और इसी रास्ते पर है। पर डोगा तो वहीं पर था। अपनी असफलता पर डोगा दांत भींच कर रह गया। कितने दिनों से गोरे के मुंबई पर्दापड़ की खबर मीडिया में फैली हुई थी। पुलिस ने जाल भी कसा हुआ था और आज जब वो शैतान यहाँ आया तो पुलिस के भी हाथ से बच गया और मेरे भी। अदरक चाचा ने कहा था कि आज मत जा, कहीं आज की असफलता का कारण वो चीख। उफ, ये क्या सोचने लगा मैं। गोरे आज तो बच गया पर खैर, बकरे की अम्मा कब तक खैर मनाएगी। मुंबई की जगमग से चकाचौंध होती बोरीवली की उस इमारत में। क्या बकता है रे तू तबाह, मुझे ठीक से सुनाई नहीं पड़ा। वो जो तूने अभी पका था उसे दोबारा बक। मैं सच कह रहा हूँ नटवर, मूर्ति कबीले के मंदिर से सचमुच चोरी कर ली गई है। पूरी पारदी जाति में इस चोरी से खलबली मची हुई है। चोरी कोई गोरे नाम का है, चोर कोई गोरे नाम का है। मंदिर के पुजारी ने उसकी मार से बेहोश होने से पहले यह नाम उसी के नाम से सुना था, उसी के मुँह से सुना था। चोर मुंबई जाकर मूर्ति किसी शॉप पर बेचने की बात बड़बड़ा रहा था। तुम्हारे यहाँ, तुम्हारा यहाँ पर नया नाम काल पहेलिया अपराध जगत में बड़ी इज़्ज़त से लिया जाता है। सुना है तुमने यहाँ की तोप डोगा को भी चखा दिया। तभी बस्ती वालों ने मूर्ति की खबर देने के लिए मुझे तुम्हारे पास भेज दिया। ये तो बस्ती वालों ने बिल्कुल ठीक काम किया। वो मूर्ति मैंने ही मंदिर में स्थापित की थी। उस मूर्ति की मान्यता है कि वो जिसके पास रहेगी उसे हर मुसीबत से बचाएगी। इसलिए मैं आज तक पुलिस और तेरी उस तोप डोगा से भी बचता रहा। पकड़ा भी गया तो जल्दी ही भाग निकला। उस मूर्ति को जल्दी हासिल करना, उसे वापस मंदिर में स्थापित करना मेरे लिए निहायत ही ज़रूरी काम है। चाहे इसके लिए मुझे लाशों का समंदर भी क्यों ना पार करना पड़े। पूरी पारदी जाति को अब तुम पर ही भरोसा है नटवर। सरदार से जाकर कह दियो तवा कि मैं जल्द ही मूर्ति लेकर कबीले में पहुंचूँगा। उस मूर्ति के बारे में जो कुछ काल पहिया ने कहा था वो एकदम सच था। गोरे, क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम यह मूर्ति बेचकर गलती कर रहे हो? क्योंकि कल रात शायद तुम इसकी मान्यता के कारण ही पुलिस और डोगा से बच पाए हो।
मिस्टर गुरुज, ऐसी मान्यताओं वाली मूर्तियाँ चुराकर उन्हें बेचने में ही तो मुझे ज़्यादा फ़ायदा होता है। जिसकी मान्यता जितनी अच्छी हो, उतने ही दाम भी अच्छे। मैं और आप अगर ऐसी मान्यताओं को मानने लग जाएँ तो मेरा धंधा चौपट हो जाए और आपकी ये शॉप घोड़ा घास से यारी करेगा तो खाएगा क्या? तुमने ठीक कहा एंटिक गोरे, लेकिन फिर भी तुमने ये मूर्ति बेचकर घाटे का सौदा किया है, क्योंकि एक तो जो नोट मैंने तुम्हें दिए हैं, उनके सिर्फ़ ऊपर के नोट ही असली हैं, बाकी सारे नकली। यह हकीकत तुम्हें जल्दी पता लग जाएगी और तब तुम दोबारा मेरे पास ना आओ, मैं उसका इंतज़ाम अभी कर देता हूँ। हेलो, पुलिस स्टेशन, एंटीक गोरे थोड़ी देर पहले गेटवे ऑफ़ इंडिया से बोट पर जाएगा। उसके हाथ में लाल रंग का नोटों से भरा ब्रीफकेस है और जेब में दो लोडेड रिवॉल्वर। मैं कौन बोल रहा हूँ? ये पता लगाते लगाते कहीं गोरे हाथ से ना निकल जाए। ये बेशकीमती मूर्ति मुझे सिर्फ़ पाँच पाँच सौ के बीस नोटों और चोरी के मोबाइल पर किए गए कॉल के बिल जितनी महँगी पड़ी। उस सूचना के दस मिनट के अंदर अंदर गेटवे ऑफ़ इंडिया का पूरा, वो पूरा इलाका इंस्पेक्टर बेरहम के नेतृत्व में पुलिस से भर गया, जिसकी भनक गोरे को भी लग गई थी। ओह, मैं सही वक्त पर पहुँच गया। शायद ये मेरी तलाश में यहाँ पहुँचे। गुरूज ने गद्दारी की है, लेकिन अब मुझे कोई नहीं पकड़ सकता। बोट की अप्रत्याशित गति ने इंस्पेक्टर बेरहम को फ़ौरन ही यह समझा दिया कि बोट में गोरे भाग रहा है। तेज, वो बचकर नहीं निकलना चाहिए। पुलिस मेरे पीछे आ रही है, मगर उनकी बोट मुझ तक नहीं पहुँच पाएगी, क्योंकि वो इन गेंदों से दूर ज़रूर टकराएँगे और उनकी इस टक्कर का मतलब होगा एक शानदार विस्फोट। गुरुज को भविष्य में कभी समझ लूँगा, मगर फ़िलहाल मेरा रास्ता साफ़ है। मगर रास्ता साफ़ नहीं था। अरे ये सब ताबूत भी समुद्र में कहाँ से आ गया? मेरी बोट इससे टकराएगी तो उलट जाएगी। गोरे को बोट रोकनी पड़ी। मुझे सावधानी से बोट को बिना इससे टकरा निकलना होगा। लेकिन खटा! गोरे, तू गेट को, तू बोट को ताबूत से टकराए बिना नहीं निकल सकता। दोगा? दोगा नहीं गोरे, तेरी मौत। आह! पुलिस को तेरे बारे में जो सूचना मिली थी, उसे मेरे कानों के छेदों में फिट इस ट्रांसमीटर ने भी कैच कर लिया था, जो पुलिस के वायरलेस की फ्रिक्वेंसी पर सेट है और एक निश्चित दूरी में पुलिस तक पहुँचने वाली खबरों को कैच कर सकते हैं। दोगा पानी से बाहर निकला और, ओह, मुझे इन नोटों के शुरू से ही नकली होने की गारंटी थी। ये नोट गोरे ने मूर्ति बेचकर हासिल किए होंगे और पुलिस को इन्फॉर्म करने वाला भी वही आदमी होना चाहिए जिसने गोरे को ये नकली नोट दिए और उससे मूर्ति हासिल की। यानी कि अब मूर्ति उसी आदमी के पास है और वो आदमी मेरे अनुमान से मुंबई में कोई एंटीक शॉप चलाता है, क्योंकि अक्सर गोरे जैसे तस्करों के हाथों से निकलकर बेशकीमती मूर्तियाँ ऐसे ही लोगों के पास पहुँचती हैं। मुझे बड़ी मुझे बड़ी एंटीक शॉप्स में जाकर उस मूर्ति और उसके खरीदार की तलाश करनी होगी। और गेटवे गेटवे ऑफ़ इंडिया के इस एरिया में ऐसी कुल तीन शॉप है, जहाँ से गोरे सिर्फ़ दस मिनट में गेटवे ऑफ़ इंडिया पहुँच सकता था।
उस मूर्ति का खरीदार भी डोगा की गन की गोले के निशाने पर है, क्योंकि उसकी इंफॉर्मेशन पर गोरे का पीछा करते कई पुलिस वाले मारे गए और इस गुनाह में वो भी गोरे के बराबर का शरीक है। पर फ़िलहाल मुझे उस मूर्ति की तलाश करनी है जो यहाँ हो भी सकती है और नहीं भी। वाह, यह अद्भुत मूर्ति है। इनकी कलात्मकता ही इन्हें बहुमूल्य बनाती है। तभी मूर्ति के गिरने से हुई आड़ से बुरी तरह चौक पड़ा दोगा। खड़ाक। ओह, मेरे अलावा भी यहाँ कोई और है। वो रहा, शायद इसे भी मेरी उपस्थिति का पता चल गया है, इसलिए यहाँ से भाग रहा है। पर यह है कौन? क्या कोई चोर? ये जो भी है, इसे रोकना मेरी ड्यूटी है। फुर्ती में साया जैसे चीते से ट्रेनिंग लेकर आया था। सुश था उफ। डोगा ने वह कालीन खींचकर उसके पाँव के नीचे से जैसे ज़मीन सरका दी। भागता कहाँ है? डोगा ने उस पर ऐसी छल्लन लगाई जैसे किसी बात से ट्रेनिंग लेकर आया हो। अब तेरी सारी भाग दौड़ खत्म कर दूँगा। यह आवाज़ तो पहचानी हुई है। साय ने फुर्ती के साथ वह स्विच दबाकर बल्ब रोशन कर दिया और दूसरे ही बल्ब दोनों एक दूसरे को देख बुरी तरह से चौंक पड़े। ओए डोगा तू? काल पहेलिया तू? तू यहाँ क्या कर रहा था कालू? डोगा, वही तो मुझे भी हैरानी है कि तू यहाँ क्या कर रहा है। डोगागिरी छोड़कर मूर्तियों की चोरी चकारी शुरू कर दी क्या? गिरेबान तो छोड़, ले, छोड़ दिया था। यह तो कोई तरीका ना हुआ। वैसे मेरे मुक्के की ताकत कम नहीं हुई। वैसे तेरे मुक्के की ताकत कम नहीं हुई। कम तो मेरी लात की ताकत भी नहीं हुई डोगे। ले खाकर देख। ठक ठक ठक। कौन है अंदर? यह कैसा शोर हो रहा है? शटर खोलो, मैं चौकीदार हूँ। शटर खोला। मैं अंदर, यह अंदर शोर कैसा हो रहा था? कौन हो तुम? तो, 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 टोका? तुम बाहर रहोगे तो शोर मचाकर पूरे शहर की नींद हराम कर दोगे और हमारी लड़ाई का फैसला नहीं हो पाएगा। फैसला नहीं हो पाएगा तो मैं यहाँ से भाग नहीं पाऊँगा। अच्छा डोगे, फिर मिलेंगे, क्योंकि मैं जिस काम के लिए यहाँ आया था वो यहाँ पर पूरा नहीं हुआ, तो उससे फिर कभी निपटूँगा। ठहर जा कालू, काल पहलिया। मुझे पता है डोगे कि तुम मुझसे ये सवाल पूछना चाहता है कि मैं यहाँ क्यों आया था। अगर तुझे जवाब चाहिए तो अंग्रेज़ी में जा और हिंदी में सिंह। हाँ, तुझे जवाब मिल जाएगा। डोगा ने मूर्ति को सीधा किया और छलांग लगाकर ऐसे खिड़की तक पहुँचा जैसे किसी हिरण से ट्रेनिंग लेकर आया। ओह, काल पहले को काला अंधेरा खा गया, यानी भाग गया वो। डोगा भी बाहर निकल आया। काल पहले ने बीच में आकर मेरी खोज को थोड़ा उलझा दिया। आखिर ये यहाँ आया क्यों था? अगर मुझे इस बात का जवाब चाहिए तो मुझे हल करनी ही होगी काल पहेलिया की पहेली, यानी अंग्रेज़ी में जा और हिंदी में सिंह का क्या मतलब होगा? मतलब इतनी आसानी से निकल गया तो उसे काल पहेलिया कौन कहेगा?
अगर आप भी जानना चाहते हैं इस पहेली का हल तो दिमाग लड़ाइए या फिर प्रतीक्षा कीजिए डोगा के इस थ्रिलर, थ्रिलिंग कॉमिक के अगले भाग जिसका नाम है जरा बच के। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं डोगा सीरीज की अगली कॉमिक्स जरा बच के में। तब तक के लिए धन्यवाद।